आज्ञाकारी हो सुवन अनुगामिनी कलत्र, निज वैभव संतुष्ट जो उसे स्वर्ग सर्वत्र। नमस्कार, राधे राधे मित्र, मैं आपका आचार्य देव। अपनी चर्चा इस समय अष्टकूट मिलान पे चल रही है। अष्टकूट मिलान वो आधार स्तंभ है जिससे हमें सुंदर जीवन की अवधारणा को पूर्ण करते हैं। एक सुंदर सा सपना सोचते हैं और उस सपने को पूरा करने के लिए जो महत्वपूर्ण पिलर है उनकी स्थापना करना अष्टकूट मिलान का कार्य है। इस संसार में कुल देखें तो चौरासी लाख योनियां हैं और मनुष्य योनि इन योनियों में सर्वश्रेष्ठ योनि को कहा जाता है। मनुष्य योनि में भी शास्त्रकारों ने हमें नक्षत्रों के अनुसार चौदह प्रकार की योनियां प्रदान की हैं। मतलब प्रत्येक योनि दो नक्षत्रों से संचालित होती है। इस संसार में जितने भी जीव हैं वो किसी न किसी योनि मतलब स्वभावगत विशेषता को लेकर चलने वाले हैं। तो 28 नक्षत्रों के अनुसार, ठीक है ना, चौदह योनियां होती हैं। कुंडली में सफल वैवाहिक जीवन के लिए स्त्री और पुरुष दोनों की योनि मेलापक की व्यवस्था हमारे शास्त्रकारों ने दी है, क्योंकि मतभेद अगर हुआ तो दाम्पत्य जीवन स्वरूपी जो महल है वो ढह जाएगा, वो कमजोर हो जाएगा। अगर आपका दाम्पत्य जीवन अनुकूल है तो स्वर्ग जा, जाने की जरूरत क्या है, यही स्वर्ग है। और दाम्पत्य जीवन आपका प्रतिकूल हो गया तो नरक की आवश्यकता क्या है, गृह में वह तत्, घर ही तो है आपका नरक। इसलिए कुंडली मिलान करते समय योनि मेलापक पे बहुत ज़्यादा आपको फोकस करना चाहिए। आज हम बात करेंगे योनि मेलापक में सर्प योनि के साथ आप और तेरह योनियों को कैसे मिलाएं। चर्चा आरंभ करें मित्र, उसके पहले आपसे विनम्र अनुरोध है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब करते हुए फिर आगे बढ़िए। देखिए, योनि मेलापक में <clears throat> जब ध्यान दीजिए तो एक स्वभाव योनि होती है, अर्थात हमारा दूसरे के साथ स्वभाव कैसा है, दोनों एक दूसरे को मैच करेंगे कि नहीं। मित्र योनि मतलब हमारी मित्रता रहेगी, फ्रेंडशिप रहेगी कि नहीं। उदासीन योनि, उदासीन मतलब ठीक है हम शादी तो कर लिए, संबंध हमें मन ही नहीं है, तुम्हें बनाना है तुम बना लो, ठीक है ना। छोटी मोटी परेशानी चलती है, रिश्ते मर से जाते हैं। शत्रु योनि, शत्रु योनि का मतलब है ज़्यादातर सेक्स संबंध में ही झगड़ा होता है, ठीक है ना। संबंध बनाना ही नहीं चाहते, संबंधों के समय नीचा दिखाना चाहते हैं। महाशत्रु योनि, महाशत्रु योनि में मारपीट होने लगती है, प्रेम के संबंध में झगड़ा होना शुरू हो जाता है। तो जब आप कुंडली मिलान में जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि इस चीज़ को ध्यान रखें। मेलापक देखिए, स्वभाव को बताता है। हमारे शास्त्रकार तीन तरह के पुरुष, तीन तरह की स्त्री की बात करते हैं। खरगोश, बैल, घोड़ा, ये पुरुष का तीन कैटेगरी है। हिरणी, घोड़ी, हथनी, ये तीन स्त्रियों की कैटेगरी है। या शारीरिक क्षमता, कद काठी। देखिए, कहने के लिए साइज सब कुछ नहीं होता, पर होता बहुत बहुत कुछ है। साइज सब कुछ नहीं होता, पर होता बहुत कुछ है शारीरिक संतुष्टि के लिए। आप जो है एक जलचर और एक वनचर के बीच संबंधों को बहुत मधुर नहीं देख पाएंगे, ठीक है ना। आप शेर के साथ गौ का मिलान या हिरण का मिलान करेंगे तो मैच नहीं आएगा, उसको खा जाएगा। इसलिए ये मत बोलिए कि सिर्फ साझेदारी के लिए है या शारीरिक संबंधों की सुगमता के लिए है। सम्यक भोगा इति संभोगा। दरअसल हम लोग डरते बहुत हैं इस शब्दों का उच्चारण करने में, लगता है नहीं अभी हमारे ऊपर आक्षेप लग जाएगा। ये जीवन की मूल चीजें हैं, अगर इनसे भागोगे तो भाग के जाओगे कहाँ। तो ये सहज आकर्षण का प्रतीक है, एक दूसरे के प्रति आकर्षण रहेगा कि नहीं। इसलिए तीन बातों पर ध्यान रखिएगा, स्वभाव कैसा है, शारीरिक क्षमता कैसी है, कदकाठी कैसी है, ठीक है ना। क्यों मिलान करना चाहिए? इसलिए मिलान करना चाहिए कि शारीरिक सुख अच्छा मिले, दाम्पत्य प्रेम अच्छा मिले, साझेदारी में एक दूसरे को आगे बढ़े, आपके गुण, कर्म, प्रकृति, स्वभाव एक दूसरे को मैच करती है कि नहीं मैच करती है। तलाक रोकने के लिए करें, अवैध संबंधों के जन्म ना हो इसके लिए करें, मारपीट, हिंसा, तलाक, एक दूसरे को ऊपर पहुंचा देने की प्रवृत्ति, घर को स्वर्ग बनाए या ना बनाए लेकिन साथ रहने वाले को स्वर्गवासी बना देते हैं। इस प्रवृत्ति को खत्म करने के लिए योनि मेलापक अत्यंत आवश्यक है। तो शास्त्रकार कहते हैं कि सती स्वरूपा सुभगा विनीता प्रेमाभिरामा सरल स्वभावा सदा सदाचार विचार दक्षा सा प्राप्यते पुण्यवशेन पत्नीम। पत्नीम का मतलब यहाँ पे जीवन साथी से है कि जीवन साथी आपके पिछले जन्म के पुण्य के वजह से ही मिलेगा। तो आज हम बात कर रहे हैं सर्प योनि, सर्प योनि, रोहिणी और मृगशीरा। यदि आप रोहिणी नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो सर्प योनि में है, मृगशीरा नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो सर्प योनि में है, ठीक है ना। मतलब वृषभ और मिथुन राशि। शास्त्रकार कहते हैं कि सर्प योनि थोड़ी क्रोध की है। भाई सांप तो सांप है, फुफकार तो मारेगा। थोड़ा सा क्रोध इनका कभी कभी अनियंत्रित हो जाता है, स्वभाव थोड़ा सा रूखा है, दया और ममता की कमी है, मन थोड़ा सा अस्थिर है, चंचल है, गंभीरता कम है, खाने में व्यंजन के शौकीन है। आ, लेकिन एक चीज़ को और ध्यान दीजिएगा, ये अपने जीवन साथी से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं।
जीवन साथी अगर इनको अच्छा मिल जाए तो इनसे ज़्यादा समर्पण किसी योनि में होता भी नहीं, इनसे ज़्यादा समर्पण किसी योनि में नहीं होता, ये आप जान लीजिए। एक दूसरे के लिए ही बने होते हैं। एक कहावत आपने सुनी है ना, अगर आप नाग को मार दो तो नागिन फिर आपको ढूंढ के मारती है, या नागिन को मार दो तो नाग आपकी फोटो आप अपने आंखों में रख लेता है और जब आप मिलोगे तब आपको दंडित करेगा। तो एक अर्थों में ये लोग बहुत सुंदर प्रेमी होते हैं, लेकिन सबके साथ इनका व्यवहार नहीं होता। ये इनके प्रेम में आकर्षण बहुत होता है। और ये देखिए क्या होता है कि दूसरे लोग जो है ना, इनके प्रेम को बर्दाश्त नहीं कर पाते। कारण सर्प, सर्प आलिंगन का प्रतीक है। ये इतना जकड़ लेते हैं ना प्रेम में ही। आपको इस सर्प योनि वाला होगा, उस बच्चे को ही प्रेम करेगा ना तो बच्चे को एकदम जकड़ लेगा, अगले बच्चे को एकदम घुटन होने लगी कि क्या कर रहे हो भाई, सांस नहीं आ रही, निकल जाए। बोले ये तो प्रेम छे, ठीक है ना, ये तो मेरा प्रेम है, मतलब प्रेम करता हूँ। तो आलिंगन जबरदस्त होता है इनका, उससे लोग डरने लगते हैं, बोलते हैं यार परेशान कर रहा है। हाँ, थोड़े से अपने परिवार के प्रति जिम्मेदारी लेते हैं और थोड़े से भोगी होते हैं। अगर विश्वास नहीं है, अविश्वास आ गया तो फिर दिक्कत होना शुरू हो जाती है। सदैव याद रखिएगा, प्रेम में तीन स्थिति होती है, समरथ, उच्चरथ, नीचरथ। अगर आप संतान उत्पन्न के लिए जा रहे हैं या मानव जीवन में एक दूसरे की संतुष्टि के लिए जा रहे हैं तो मानव योनि मतलब समरथ। सिर्फ आप पशुवत लगे हुए हैं, अगले आदमी का स्वास्थ्य ठीक है कि नहीं ठीक है, उसका मन है कि नहीं है, लेकिन आपको संबंध बनाने बनाने हैं, तो आप क्या है, नीच रथ हैं, पशु हैं। उच्च रथ सिर्फ संतान की प्राप्ति के लिए, उसको जिसको महर्षि लोग बोलते थे, यहाँ पे अपनी एनर्जी को नाभि के ऊपर उठाना, इसको उच्च रथ बोलते हैं। तीन तरह के संबंध, ठीक है ना। अगर वर सर्प हो और कन्या अश्व हो तो बोलते हैं उत्तम है, क्योंकि एनर्जी लेवल दोनों के अंदर हाई है और अश्व जो है डरता ही नहीं, कितना भी आलिंगन कर लो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे उत्तम है, आपसी समझ रहेगी, सहयोग रहेगी, विश्वास रहेगा, प्रेम रहेगा, सौहार्द रहेगा, आर्थिक समृद्धि भी बेहतर रहते हुए दिखाई दे रही है। वहीं पे गज भी है, गज से भी उत्तम है। गज भी बोलते हैं कोई दिक्कत नहीं है, मैं तुझे झेल लूंगी, तू बहुत ज़्यादा परेशान नहीं कर सकता। तो शांति रहेगी, हर्ष रहेगा, शास्त्रकार कहते हैं समृद्धि रहेगी, सहयोग और प्रेम बना रहेगा, एक दूसरे पे विश्वास भी बहुत रहता है। देखिए सर्प बहुत शक्तिशाली है, सर्प को बहुत हल्का सर्प मत लीजिए। हाँ, श्री हरि का शयन बिस्तर है, भगवान शिव के गले में है, भगवान राम के साथ हैं, भगवान कृष्ण के साथ हैं। तो सर्प आदि से अंत है, ठीक है ना। एक बोलते हैं, एक वर्ड है ना शेष नाग, जो सृष्टि के खत्म होने के बाद भी शेष रहता है उसका नाम है शेष। तो ये बहुत देर तक चलते हैं। तो गज के साथ अच्छा है, मेष, मेष के साथ औसत है, क्योंकि मेष वाले इनकी जकड़न से टूटना शुरू कर देते हैं, जकड़न से टूटना शुरू कर देते हैं। फिर भी आपसी समझ रहेगी, सहयोग रहेगी, शांति रहेगी, थोड़ा सा उदासीन रह जाएंगे, क्योंकि एक ज़्यादा खींच देता है ना, तो उदासीनता रहेगी। लगाव थोड़ा सा धीरे धीरे कम हो जाता है। सर्प का सर्प से क्या बात है, श्रेष्ठ शांति, अगाध प्रेम, जिसको बोलते हैं ना अगाध प्रेम, रोमांस भरपूर, शांति रहेगी, हर्ष रहेगा, समृद्धि रहेगी, यत्र तत्र सर्वत्र सफलता मिलेगी, दोनों अगर मिलान है तो। स्वान औसत है, झगड़े रहेंगे, थोड़ा तनाव रहेगा, थोड़े से भी चीजें कम मैच कर रही हैं, मतलब यहाँ पे औस देखिए उत्तम मतलब शत प्रतिशत मिलान, अति उत्तम मतलब सौ प्रतिशत मिलान, उत्तम मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट, औसत मतलब पचास परसेंट से नीचे, बुरा मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट से नीचे, बहुत बुरा मतलब जीरो परसेंट है। तो चार गुण, लेकिन पांच तरह से आप मिलान करेंगे। ध्यान रखिएगा, मित्र योनि है, प्रेमी योनि है, प्रेम मिलेगा, उदासीन योनि है तो आप नोचो खाओ चले जाओ, बस इतना मतलब है। बहुत से लोगों की आजकल सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों के लाइफ में ऐसे चल रहा है, इसलिए इसको बहुत ध्यान से लेके आगे बढ़िए। स्वानी योनि में संदेह रहेगा, कुतर्क रहेगा, अविश्वास रहेगा। मारजार में बुरा है भाई, सांप और बिल्ली का कभी आपने देखा, दोनों धुआंधार मारपीट करते हैं। यही लोग हैं जो मंडप में मारपीट कर लेते हैं, माला पहनाते हुए जयमाल के टाइम भी मारपीट कर लेते हैं, मिठाई खिलाते हुए मारपीट कर लेते हैं, तो सिर मुड़ाते ही ओले पड़ते हैं और बंदरों में क्या करेंगे आप खुद कल्पना कर सकते हैं। तो घरेलू हिंसा होगा, कुतर्क होगा, धन हानि होगा, अगर बीच बचाव नहीं किया गया तो ये लोग कोर्ट में जाते हैं, तलाक लेके फिर बाहर आते हैं सीना चौड़ा करके। मूसक के साथ भी बुरा होगा, सर्प मूसक को तोड़ के खा जाएगा, इतना ज़्यादा बांध देगा कि घुट के मर जाएगा, तो स्वास्थ्य खराब रहना शुरू हो जाएगा। संदेह होगा, दूसरे से बस के भागना शुरू करेंगे, बोलेंगे नहीं जी इसके साथ हमें सुख ही नहीं मिलता, परेशान बहुत करता है। तो मूसक के साथ घरेलू हिंसा होगी, कुतर्क होगी, धन हानि होगी। महिष नहीं चल पाएगा, महिष अपने मस्ती में रहने वाली है, ताकतवर है, तो वो यहाँ पे मेलापक बहुत अच्छा नहीं चलता, बुरा होता है, खींचतान ज़्यादा होता है, झगड़ेबाजी ज़्यादा होती है, कुतर्क ज़्यादा होती है, धन हानि होना शुरू हो जाती है। व्याघ्र औसत है, विचारों में भिन्नता किंतु आपसी प्रेम बना रहता है, सौहार्द रहता है, थोड़ी कर्तव्यनिष्ठता की भावना रहती है, ये चीज़ अच्छी है। मृग से औसत है, विचारों में भिन्नता बनी रहेगी, और आपसी प्रेम और सौहार्द, कर्तव्य निष्ठा को लेके थोड़ा चलते रहेंगे तो धीरे धीरे चीज़ें मैच कर जाती हैं। बानर में औसत है, जहाँ औसत है विचारों में भिन्नता जरूर रहेगी। सामाजिक दबाव में आप धीरे धीरे आगे लेके चीज़ों को चलेंगे, किसमें? सामाजिक दबाव की वजह से लेके चलेंगे। यहाँ पे आपसी प्रेम दिखाने के लिए होता है। नकुल, नकुल से कहाँ होगा भाई? सांप और नेवले की दुश्मनी आपने सुनी है ना, बस। तो जिस ये महावैर्य आ जाती है, एक होती है वैर योनि, एक होती है महावैर योनि। तो नकुल और सर्प को कभी भी प्रेम करते आप नहीं देखेंगे। स्वाभाविक शत्रुता है, एक दूसरे को काट खाते हैं, जिसको मौका मिलता है वो उसको नीचा दिखाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जिसको मौका मिलेगा, पति को मिला तो पत्नी को नीचा दिखाएगा, पत्नी को मौका मिलेगा तो पति को नीचा दिखाएगा। संसार के सबसे दुष्ट, सबसे खराब जो व्यक्ति होते हैं, इनकी नज़र में इनके जीवन साथी ही होते हैं। इनसे घटिया आदमी कोई नहीं होता। ये सिर्फ अवगुण ही देखते हैं, गुण देखते ही नहीं। और जैसी सृष्टि आप दृष्टि होगी वैसी आपके लिए सृष्टि होगी। सिंह योनि औसत है, यहाँ पे भी परिवार में कलह जरूर रहेगा, क्योंकि शेर शेर है भाई, मारेगा, पंजा मारेगा, शेर किसी से दबता नहीं। कड़वाहट रहेगी, आपसी समझ की कमी रहेगी, उदासीनता आ जाएगी। ठीक है यार, तुम आए हो, जीवन साथी हो, अपना हक चाहते हो, ठीक है, लो नोचो, खाओ, भाड़ में जाओ। एक और होता है ना ऐसे, लगभग आजकल फोर्टी परसेंट लोग ऐसे ही जी रहे हैं। धीरे धीरे प्रेम मर जाता है। शरीर में नाड़ियां हैं, कितने? लगभग साढ़े तीन लाख नाड़ियां हैं, बहत्तर हजार नाड़ियां प्रमुख हैं। उन बहत्तर हजार नाड़ियों में हमें संवेदना मिलती है, ठीक है ना। कुरंग मातंग पतंग भृंगा मीना हता पंच वीरेव पंचा, ये पांच जो हमारे प्रधान आ, दस प्रधान नाड़ियां हैं, वो सूचनाओं को संग्रहित करती हैं और वो तीन नाड़ियों के पास संदेश भेजती हैं। तीन नाड़ियां मन को संचालित, मन को बताती हैं और मन उसी तरह रक्त प्रवाहित करता है और हमारे शरीर में प्रेम की स्थिति उत्पन्न होती है। यहाँ पे जब रोज ऐसी स्थिति होती है ना, तो धीरे से रक्त प्रवाहित होना ही बंद हो जाता है और व्यक्ति उदासीनता में चला जाता है, बोलता है नरक है, खराब है, धीरे धीरे संबंध टूट जाते हैं। इसलिए मित्र, कुंडली मिलान में जब आगे बढ़ रहे हैं तो कृपया ध्यान से आगे चलें। जो आपके नेचर है उसी के अनुसार चीज़ें अगर मैच होंगी ना, तो ज़िंदगी मज़ा आएगा। और वो नेचर नहीं है, आप पूजा पाठ करने के नेचर में अगला आदमी बोलता है नहीं मेरे को तो भक्षण करना है, भक्ष भक्ष खाना है, घुट घुट के मर जाओगे। आप इधर अगरबत्ती सुलगाए हो, उधर वो पैक बना रहा है, ठीक है ना, ये आपका पैक बनाने का मूड है, अगला आदमी बोल रहा है मैं सोऊंगा, मैं अभी घूमने जाऊंगा। आपकी स्थिति दूसरी है, दूसरा उसके विपरीत स्थिति प्रकट कर दे रहा है, नहीं मजा आएगा। आप कहते हैं हमें एकांत में प्रेम चाहिए, अगला आदमी बोलता है प्रेम में क्या छुपाना, हम तो रोड पे करेंगे, तो घुट घुट के मरना शुरू हो जाता है। इसलिए कुंडली मिलान में यह पॉइंट इतना झटके में कह के मत निकल जाइए, सिर्फ साझेदारी के लिए है, नहीं, बहुत महत्वपूर्ण है। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे करते रहिए।